नमस्कार मों टेक नाराइन बट्वाई दिन पर्थि दिन का पछिला चाट काट हेरदा मावादी अध्यक्षे प्रचंड और को जुनाप पछी अईले जस्तो आलो चना र गाली का समेत लायक रहने छायनन सत्ता नेत्रित्तो को अंतीम अवसर उनले करिब खेरा फालने नहीं भाये संग्षंगे उनको दर्दनाक राजनितिक अवसान पनी सामुन्यमा प्रष्टर गाडा देखी देगायको छा किने अरकसरी केवियर मा आजा ठपाउला प्रदानमंत्री प्रचन्ड प्रमुक अथिति बने भरतपुर मेर रेणु दाहाल की पूत्री एवं प्रचन्ड की नातिनी को भव्य विवाहा मा बालेन साहा निम्तो मान नगये लागेको तियो प्रचन्ड बालेन सम्मंद मा नरंपन आये छा तर आजा स्वं बार ललिदपूर मा प्रचन्ड बालेन आपसमा सार्वजनिक छेडखानी मा उत्रियेको देखेपची फेरी लागे वो पुचर्त बांगा को बांगईर आये छा पर्थान मंत्री को दिखदारी जलकावने यो सम्छेप अम्सबात आज आरंबगरों। अई बालेंद्री जी गई आलनुब। मला फेरी पहला बोले रहा हिन्नी समगा पनी मला अधेली इरिटेसन हुँचा। अफुले भन्नी कुराचे भन्नुचा भन्नी आलनी तेसको जबाब सुनन गोलाई बहदै न भन्नी गवार ना हुदाई नुदाई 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 बहदनुपर प्रमुख अथितिले बोलनी बेला संग। शुनी आलेओं मंजमा मेर बालेंच आफु बोले रहें पर्दानमंत्री पर्चंड को असंतोस रा दिगदारी। बालेंद्र जी गई आलनुबायो ये शरी पहले बोले रहें हीनी आलने संग मलाई रेश उडच आफुलाई लागे को भनने अनि तेसको जबाब सुनन चाई न भसने पर्मुख अथितिले बोलने बेला समत भसनुपर छादी। ललीदपुर महानगर को इस्थापना दिवसमा परदान मंद्री परचंडा र कठंडू का मेर बालेंचा आपा स्लाईट दोशा रोपन र असंतोस पोखन उत्रिय का हुन। पर्दान मंत्री को जीकिर छा मजस्तो समन्नों वेकारी को छा अनी मेर बालेन को गुणासो छा पर्दान मंत्री गिर्य मंत्री ले ततकालाई गर्न सकीने सामन्य सहयोग पनी गरेनन तर्शक्मिन भरतपूर मेर रेडु की पुत्री पर्चन की नातिनी को भड़िकिलो विवाहाचर चा जो ब्यापक छा अईले आज खास सामागरी तेश्मा पनी हुने छा पहिले पर्चन बालेन बीज आज चले को टोका टोकी अली विश्तार महेरों सुनो जती समय लाग से तेती सामादान हुने बीशाए होती होती है समयन ने जिवले चाहानू भो ग्रिया मंत्रार ले चाहानू भो वहने त्यों पाच बिरेट तेखी ए गंटामा सल्टी ने समस्य आरूपनी शन मुआ अले बन्नोबो आवडा निकलीनि बित्तेगी होंचा, मा पख़पद्गे लाख के हांगा बालेंद्रजी तपाहिले चाहे त्यो भागमति मौण हस्तचेप को खुरालायी लिएर होस् Нिया तिनकुने को कुरालायी होस् चाहे फूर महीला व्यवस्तापन को निम्ती कासमाडों उपत्य का भित्र मिलेर काम गरने बारे माँ कथी पटक चाहें शिंगदरबार माँ बायो के अईलेको प्रदान मंत्री जत्की को सकारात्मक रचनात्मक दंगाले यो समस्या समाधान गरना समनने गरेको और को कहीं कशाई ले देखनू भाल छा प्रदान मंत्री ले बल चाहें गरी राखिया अचा भरना के ले रोकियो अमिला इता किला अख्षा मन्ता हैरी संग लेर प्रदेश ले गरनू परने काम स्थान ilे गरदे देशा मने ता प्रदेश रunächst संग खुशी उनू परछा मेरो काम अरू किसले गरदीर ने मत उसले गरदीन चुला गरदीन है मत चुपल हैर बस्च तपाई कास्मान्टु मान अगर पालीका को मियर उनको नाताले लालित्पूर भगतपूर रा कास्मान्टु भित्रकार अरौन नगर पालीका लाय शमणको ब्री जिमेबालि च रो मले तपाईला शोहक कारच महरा लगातार को फ़ोगीनाईज offline के ले रोके पथेकागो फोर बेवस्टापन 5 बर्षको लागे आनेकी 50 बर्षको लागे आनेकी समय बर्षको लागी चाहितु दिर्गकालीन होस बंने चाहाना छा बड़ा अर्चन परेको सतेश्मा कानों निए थे बाधा अर्चन फुकाई दीनु ना समनने जिवला यहीं बड़ा आग्रहपनी गरे अन्रोदपनी गरे मैले गरेका सकारात्मक प्रयाच लाई सकारात्मक सोच निए रिकोगनाइज न गर दिनु शकरात्मक शोचला प्रोच्छान न दिनु हो मैले त्यो पीडा पनी बेला बेला मां मासुस गर्नी गरेगो छो संगी एता बनेको संग मात्रे होई न संगी एता बनेको संग पनी हो प्रदेश पनी हो इस्तानिय पनी हो इस्तानिये सरकार पनी संगीये लोगतांतरी गणतांतर गड़ा अभिन्ना अंग हो महावादी अद्ध्यक्ष एवं परदानमंत्री परचंड की पुत्री रेणु दाहाल भरतपूर महानावर की मेर हुन सबेले थाचा रेणु की पुत्री परचंड की नातिनी को भड़किलो विवाहा चर्चा अईले व्यापक्ष राष्टपते रामचंद्र पवडेल देखी सेलिब्रेटी मेर वालेन साहसं महाद्जार भंदा बड़ी विवाहा का निम्तालू थिये अन्त भएको भए विवाहामा गरेको खर्च रा निम्ताई एका मांचे अरुको संख्या को विशायलाई लिये रा र्यडू दाहाल को पद जाने मात्रे वाई न जेल नई चलान हुने थिन तर नेपाल मा नेतालाई कानून लागने कुराई भायना तेस माथी प्रचंड की राजकुमारी ट्वीटर मा अनंत कोईरालाले यो परकारले लिखेका सन। सांधर्विक र घत लागदो द्रिष्टांत को चर्चा अब जोड़ दैछू परचंड परिवार सम्म यो बिर्तांत एदी पुगे छा र कथम अलीकती भाये पनी सरम सरम जागे छा भने धन्य होने छा। तर्शक्मिन आमीले भारत भारत सिमा अथिकर्मन देखी व्यापारी एवम कुटनितिक हेलागोंचो शहनू परेको छा भारतिय हेपाप प्रभिर्तिको पाटो अलग गई छा। तर्श राजनितिक नेत्रित्तो कस्तो उन्छ भन्ने द्रिष्टांतमा केई भारतिय नेता हामरा लागी पनी अनुकरणिय छन। सरद्दा साथ लिन सकीने तेस्तो एक नाम हो भारतिय पुर्भ प्रधानमंत्री लालवादूर सास्त्री बाईर बाट निकैश्वम्य र विनम्र अनि भीत्रका उनी स्वाभिमानी एवम द्रिड निश्चाई नेता थिये लालवादूर सास्त्री। कथित कम्युष्ट नेता प्रचंडर वहांको खांदान हुदै सम्मंदित सबै नेतार उनका परिवार जनले भारतिय पुर्भ प्रधानमंत्री लालवादूर सास्त्री बाट प्रेरणा लिने चेश्टा गरून। अमेरिकाले भारत लाई दिदे आयको खाद्यान खासगरी गहूं दिन बंदगरी दियो किनकी पाकिस्तानलाई पच्छे पुषण गरने अमेरिकी निती र सर्त तातकालीन भारतिये प्रधानमंत्री लालवादूर सास्त्री ले मानेन। शास्त्री लाई अमेरिकी तातकालीन राष्ट्रपति लिंडन बी जोन्षन ले धमकी दिये का थिये याता हामिले भाने को मान अईने भाने खाद्यानने को निर्यात बंदगरी दिन चुँ औनी भोगने सव आहार को संकट। शास्त्री संकट मा परे अमेरिका संग जुकाउं स्वाभी मान मा चोट लागने न जुकाउं नागरीक तहमा खाद्यानन संतुलन बीग्रने। तेसे इवखत पत्नी लरीता शास्त्री लाई लाल बाहदूर ले सोधे के हामी रहा हामरा बालबच्चा ले हपता मा एक छाक खाना कम गरना सक्षों ताकी मा देशबासी लाई उपबास को आगरह गरना सकूं। सक्षों सास्त्री परिबार ले सुरुमा आपैले एक छाकी आजमा आया रहेरे, एक छाकी एक छाक न खारा पने सकीने रहेए शा, तेस मची देश बाशी का नाम मा सम्मोधन का क्रमा, पर्दान्मंत्री लाल बाहदूर, सास्त्री ले खाना कई लागी बिदेशी संगा हात फैलाऊनू परने राष्ट को संकट सुनाऊ दै यो राष्टिय लज्जाबाट मुक्तिका लागी केई समय जन जनले हपतामा एक दिन एक छाक उपवास को संकलपा लाई साकार पारनू परने अपील गरे जन इस्तर बाट राष्टिय उपवास संकलपा को निष्ठा पुरुबक पालाना पनी भयो रखाध्यन संतुलन बिग्रन पाये नू अमेरिकाले हार माने भारतिय स्वाविमान डगन पाये नू बरू खाध्यन मा भारत आत्म निर्वर्बनने दिशामा अगी बढ़े याई जय जबान जय किसान को नारामा देश गुल्बद्ध भयो शास्त्री को आत्म विश्वास्त्र निष्ठा का बल मा राष्टिय प्रतिकुल्ता नही अनुकुल्ता मा बदलियो यो द्रिष्टान तको कसी मा के निपाल मा इस्ता नेता छन जो पहिले आफु उधारणिय र देश वासिको भरोसा आर्जन गरुन अरुलाई विवाहा को वढ़कीलो विवाहा गर्दा कुने विला मावादी युद्ध का विला अरुलाई वढ़कीलो विवाहा गर्दा कथीत जनकारवाही का नाम मा प्रताडित पारने प्रचंद नेत्रत्तो कई मावादित्यो अ लाई भाटे कारवाई कसले गरोश तर सबीन लाल बादुर सास्त्री पर्धान मंत्री को हैश्यत्मा रूश बर्मन मा जादा पुरानो खादी को कोट लगाय कार रायेशन रूश का पर्धान मंत्री ले तपाई को यो कोट ले रूशी ठंडी जेलन सक्दैन भंदै युटा गतीलो ओबर कोट सास्त्री लाई दियेशन तर अरको दिन सास्त्री लाई उई पुरानो खादी को कोट मा देखे पची रूशी पर्धान मंत्री ले शोदेशन महिले दियेको ओबर कोट तपाईले मन परे न सास्त्री ले जवाब दियेशन निके मन पर्यों नी तरा क्ये वने आमरो भर्मन दलमा एक जाना सदस्यक को मेरो बन्दा पनी सर्दी न छेकने कोट राया छा मलाई वन्दा उनलाई बड़ी आवस्चेक देखेर मेले उनलाई नहीं त्यों ओबर कोट लगाऊना दिये तपाईने दियोको कोट साथ चिके काम लागयो धन्यबाद भारी सभ आमा यही कोट को परशंग जोडे रोशी परदान मंत्री ले भार्षण में भने छन हामीत क्ये कम्निस्ट सास्त्री जी पोता सुपर कम्निस्ट होनु दो राय छा बिजुली को खपत कम गर्न रा फजुल खर्च जोगाउन निवास र कारेलाय मा लाल बादुर सास्त्री ल निवास कलकाने प्रदान मंत्री शास्त्री चणने शरकारी एमपला कार थीयो एक दीन सास्त्री का चोरआ अनिल सास्तरी त्यो शन्ग सरकारी कार प्रचालक लेर पितालाय थाईन दИ गोमन निश्केशं। अबेर राती घरा आये रा चुपचाप सुते का च्छोरालाई शास्त्री ले ब्याण शभेराय उठाया रा शुदेशन तिमिय औरु कार लिये रा गुम्नगळएको हो च्छोराले बनेचन हो चालकलाई बुलाईयो रा- शास्त्री ले शोदit तिमी कार को दैनेक लग बुक राख्षो ? इसो इन्यों कती किलोमीटर यात्रा गारे हिसाप छा छाउडा किलोमीटर बताए शास्त्री ले, निजी सचीप ला बलायार 14 किलोमीटर को कती हिसाप आउँछ ? तियोरगं शरकार को खाता मां दाखिला गरेरा मलाई जानकारी गराओनौ। परदानमात्रि शास्त्री ले ले निव्हार का इस्थानीलाई निमताया कराया छन। श्वही दिन बिशищ सरकारी काम ले, उनी समय मां अपनो निवास फर्कन पायाँ हूएनلم। सास्त्री लाई कुरे र बशेकाहरू निराश भाये र फरकेचन सास्त्री आई पुगदा भर्खर निष्कियेको पाउनाहरू र नजीकएको बस पार्क तरफ लागेko थापाये , उनी आफई बस्पार्ग तर्फ कुञ्न लागेको देखेर, शचीब ले भनेछन, ये री प्रधान मंत्री नहीं बस्पार्ग धायाको देखेर, मानि उरों क्ये भनलान, मगयरा उनी ओरला है लेरा आउगछु शचीबले भनेछन जबाफ में शास्त्री ले बनेशन प्रदान मंत्री ले पाउना बोलायर नवेटी कन निराश पारेर फरकाय को था पाउदा जन मानिशोर ले क्या बनलान। मही जान्जू। वनेर उनी बस पार्क पुगेर ती पाउनाव संग छेमा मागदाई फरकायर निवास ले आएशन। तर समिन लालबादु शास्त्री को निधन मा उनका कट्टर आलोचक एवं दुस्मन प्रदान मत्री जो थिये पाकिस्तान का राश्वपती मोहमद अयूभ खां स्वयम उपस्तित भायर सबलाई का दिये का थी। आपसी दुस्मनी उनियोर संग थियो तर सास्त्री को शरल्ता रा उनको वड़ा वाइभव का अगारी जुक्न पाद देभाए पकिस्तानी साशक समेत। सोवियत का प्रदान मंत्री ले पनी सास्त्री को साबलाई का द हाले का थी। दरसे मिन इस विवराण हरू विवीशी का लागी रहान फजाल को विवेशा नामा उल्लेक गरेका इस ता थुप्रई सरहनीय किस्चा हरू छन सास्त्री जी का। भारत को दोस्त्र प्रदान मंत्री रहेका लालबादर सास्त्री ले देहत्या गरता। उनले आफना नामको घर, जग्या, धनमाल, केई, सेश छाड़नो परेन नत रिन्ड भार नहीं उनको थिय। निजी धन संपतिका मामालामा उनी निके हलुंगो बाचे रहलुंगो भायरै बिदा भाये। आज यो द्रिष्टांत सांदर्विक लागयो किनकी आमरा प्रदान मंत्री प्रचंड आफु मनलागदी गरने र उल्टाई जनतालाई दोसारोपण गरन र धमक्याउन पछिन परने तहमा उत्रियेका छन्ड। के बेर में हमेलित्यों सुनाउला। कती सम्मा वन्ने उच्छ अधिकारी हरू अर्थात सरकार का सचीव हरू को बैठकमा प्रदान मंत्री प्रचंड ले आपनो आदेश पालना नगरेको बंदै सीह दर्बार में गुनाशो र दिगदारी पोखेका छन के दिना गाडी। तर उनले आफु लाई नपत्योंने यो इस्थिती किना र कसरी बनी रहेको छा। तो ख्याल माली एका छाइनन। म आफु चाही ठेगान मही छूत तेशको प्रदान मंत्री प्रचंड ले हेक का राखेका छाइन। लालवादूर शास्त्री ले जनतालाई एक छाक खाना बंदगर्णूस भन्ने नईतिक ताकत राख्थे। उनी संगत्यों अपिलिंग क्यापासिटी थियो। तरा आमरा प्रदान मंत्री ले सरकारी जागी रे अधिकारी हरु बाटाई उपेच्छ्य भवनू परेको गन-गन गर देशन। ले जो मेरा लागी जन-जन ले जियान को बाजी लगाउं थे तरा आज सरकारी बेतन धारी हरु ले समेत पत्याउन छाडे। मैं यो हद को कमजोर उपेच्छा को लायक कसरी बने प्रचंड ले सोची विचारी गरने बेला निकाई घर की शाकेको छा। अब अता उनलाई पत्याउन पाटी पंग्ती नहीं अनुदार भाई शाकेको छा। पाटी पंग्ती नहीं पत्याउन मन्जूर छाईन। धन्न प्राभिदी एवं गणितीय बाध्यताले प्रचंड लाई देवबा माधाव लगातले का धाली रहेगा छन अईले। जब उनको सत्ता भर्यागी वाला यो अईले को जो उपादेयता छा। शेश बचेको योपनी कुने दिन शकीने छा। तो निकाई सन्निकट मा देखी दाई छा। तेस पची परचंड संग अंतिम्मा सायद पारिवारिक ब्रित्त मात्रे शेश राने छा। परिवार का लागी उनी जसरी मरिमेटे का सन। सायद उनको नियतिमा अंतिम्मा आयर ते परिवार मात्रे शेश बचने छा। अईले जस्तो गाली र आलो चना का समेत लायक रहने चाहिनन प्रचन्ड उनको राजनितिक अवसान सामुन्यमा प्रस्ट र गाडा देखी देगायेको छ विस्तार मा थप चर्चा गरउनला दवसाईक अंतराल पची पुना स्वागाच्छ दर्शमिन नेपाल एशिया काई गरीब देशमा खसकियेको छ तरह यहीं देशमा कम्निस्ट सिद्धान्दको खोल ओडेर नवसाशा करू पुजी बादी अरुलाई समेत माथ दिनेगरी धनाट देशन र निरंतर आपनो जिवन शाईली उकास देशन कमता रवाव छैन अरुलाई परगती सील र जनवादी विवाहा संस्किर्थिको पाठ पड़ायर आफूले बेहिशाब खर्चर ताम जाम सैत भड़किल विवाहार रचेको माँ प्रदानमंत्री प्रचंडर भरतपुर मेर रेडु दाहालको चरको आलो चना भाई रहेको अगी पनी उल्लेख भायो की अन्त भायको भाय विवाहामा गरेको यो खर्च रणिम्ताई एका मांची अरुको संख्या को विशायला लेर रेडु दाहालको पद जाने मात्रे है न जेल नाई उनी जानु परने इस्तिती बन्थे हो तर नेपालमा नेतालाई कानून लाग कुरेई भायन तेस्माथी प्रचंडकी राजकुमारी पर्तिकिरिया सामाजी संजालमा पोकियेको पुन उच्छारन गरे। संजालमा इस्ता धरेक पर्तिकिरिया अरु पोकियेका छन। कुने उद्धोगी व्यावशाय अरको विवाय योवंदा तुमधाम ले होंचा तर राजने तिक परिवार मा तेसको सार्वजनेक लिखाजोखा मा मामाला आऊँचा तेई मामाला आएले आयको होर हमी इपने तेसलाई सार्वजने चाशोको मामाला भुहायका काराण ले विशेय बनाया का हूं तो समिंक कथी पहले परचन खांदान ले भड़कीलो व्याभार बाताई व्रस्टाचार को प्रमाण पेश गरेको भनेर बनी इसलाई और थे आयका छन प्रस्टाचार को यो देश मान नेता आरू को सबुद परमाण भेटनम मुश्किल होंचा आच बर्ब्यवाहार खर्च पारिवारिक स्थिती उनियोर का रवाफ ले तेसको परमाण पेश गरेज राक्ष जुनकुरा कानूनी इसाबले गड़ानामा ना आउला तर जन नजार मा त्यों गड़ानामा आउँछ परचन परिवार मा हात्तिको देखाउने दात र चपाउने दात अलक रहेको जस्ताई इस्तिती यो थप पुष्टी भायको बनेर पने चर्चा पाईरायेको छाँ मावादी अद्यक्ष प्रचन्ड को अदोगती नरोकीने भो वन्दै पाटी नेता आरूने मावादी गे नेता आरूने सार्वजनिक आलोचनामा उत्रियेका छन परचन्य परती कटाक्षे गरदे मावाधी केंद्र कई नेता लेखनात नेवपानेले संजाल मा लेखेका छन लुम्मेनी विकास कोषको नियुक्ति बाटन शुरूभाये को रुपान तरण अभ्यान गोकण रिशोर्ट मा पुगेर समापन विवाध आस्पत प्रिष्ट भुम्मी का लाहर क्याल लामा लाई लुम्मेनी विकास कोषको उपादक्षे मा नियुक्त गरियेको र नातिनीको भड़किलो विवालाईल अचित गरदे मावाधी के नेता हरूले अध्यक्षे प्रस्चन्ड को नसुधरिने इस्थितिलाई प्राहार गजर्याए काछन खूले आम सार्वजनिक तहमा प्रदानमंत्र के राहनितिक सल्लाकार एवं मावाधी के नेता हरीबोल गजुरेल यो सरकार सुधरिनेर गरिखाने चाट को देखियना बंदै राजीनामा बजारेर प्रचन्ड बाड़ा पाखालाए काछन सरकार उनले चाड़े काछन उनको राहनितिक सल्लाकार को परवाउने थिये उनले पत्याक गरे काछन परचन्ड सचिवालाए मा परिवारवाद हावी छा मेरोके काम बंदै भुमी का बिहीन पारियोकोमा हरीबोल गजुरेल को बिद्रोह बताउशन पाटिकै नेता हरू सुप्रीम परचन्ड परधान मंत्री भायकाई बखत जन युद्ध का लड़ाकू गुजाराकाई लागी सुधूर उताको रूशी शेनामा जिवन दाव मा चड़ाउँ देशन। जनतामा मिले मतोमा ठुला दलको राष्टिय सौमती उन्च ब्राष्टाचार मा यो स्तिति परेकोश ब्राष्टाचार का मौशुदा कांड अरू साम्सुम बयकाई थपिया कांड चान्मिन गर्नका लागी बने को स्वमिति में कांड कारियो अरुको घुषपाईट आले यो सरकार लाई धिकार दैछन र अब वार पार को मनोधासामा पुगे काशन उता प्रमुख पर्तिपक्षी को तर क्ये कुरा गवादू प्रधानमंत्री पर्चंड पर्ति दिन जन इस्तर मा चरम बित्रिश्णा बर्दो छा तर प्रधानमंत्री आपनो अईना हेर न पटकई चुक चैनन बर उनी जनतालाईने फरकार अईना देखाउने कू बुद्धी मा उत्रिये काचन सुनों हेरू अजा बड़ दुखत बाटो बाटा बिदेश जाने बिदेश मा गवरा बड़ तल्लो इस्तर को स्रम गवर्नल अफ्थ्यारो न मानने तर न मेरो बनाईको तात्परे केच मने कहीं न कहीं हामी भित्र राष्टिये भावना डेश वक्तिको भावना मैले नेपाल बनाउनो बने भावना मर्दाई गयो आमी नेगेटिव कुरा बड़ी गवर्ने बानी बहना थाल्यो नेपाल मा पोजेटिव कुरा न देखने शकारात्म कुरा उज्यालो तिर नहेर ने खाली अध्यारो खाली नकारात्म परदानमंत्री कुरा सुन्दा रा मनोदसा बुज्दा यो देश मा बड़ा खुशाली छा शवय रामरै रामरै छा परगतिने परगति भायको छा भने रा प्रसम्षा महिमा मन्नन जैजे कार गरनुपर ने वहांको अपेक्षा सुनीं छा तर जन इस्तर मा त्यो परकार ल बुआ रामरै रामरै रा परचार होस हामी यो परकार ले टेलीवीजन मा न कराऊं आलो चला न गरूं बरू भजन गाऊं जैजे कार गाऊं वहार को अपेक्षा स्थर जन इस्तर मा इस्तिति और परदानमंत्री लागे को छा नी आम जनता लाईते इसको ठीक उल्टो या आमGAN ठिक ॹैह कुरा कास्कारी प्रफ्धानमंत्री प्रचनलले नहीं ऐ खामाने लिए झोका गरोन्ग प्रफ्धानमंत्री महीं जनताले खास खोट देखिरायका चन Pakरां प्रॉन्तरी दोस अंन्पयजार्ण उतारू छन उदा मन्गłe एआ hmам सम्मा प्रदानमांत्री उद्रिएकाशन तीमे और रूश मा जानू कीन पर्थियो यो पर्कार ले बद्धान मनत्रित लाइकिछ भघाई बद्धान मंन्त्री लाइक्षै गर्यारा गणा आगाईक्षै ज्मा किने दुभण गेंको !! तियो उनहेने जानूं तर व्रष्टाचार वेथिती र मनपरी को पारो अचाकली बर्दो छा इस्थिती ये थार था यो हो आम जनले मुलुक को कुशासन देखे रह यो देश माता अब गरीखान और बास्न समेत मुश्किल भोव भनी रहाया कासन जरजर विकल पर वोजे रह मानी शुरू पलाइन बाई रहाया कासन कतिसमा मने परचन नेत्रिप्त को जन्युद्ध मां जियान अहत केला मर आखेर लड़ेका मावादी के लड़ाकु हरू रूशी सेनामा भार्ना वायर यूक्रेन बिरुद्ध युद्ध लड़ने जस्तो सुन्दै दर्दनाक लाग अने मामालामा सामेल छन त्यू प्रदाई बिकल परवजन उनियुरू बाद देशन परचन ने सरकार काई वेलामा उनकाई लड़ाकु मर्ना वंदा भूलाउन निकुकू हालत माँ चन अनि परचन नले लाई रहायरेकस युद्ध देशमा सब ठीक ठाक चल रहायरेकस रह उनि चाहांचन सरकार को प्रशमशा होस। ती लड़ाकु हरू रहरले वईन बाद्यताले जयान को बाजी लगायर सुधूर भूगोल को त्यो जरजर युद्ध मा होमीन पुगे का हुन परचन लाई यो लागी रहेकस रहेकस युद्ध परचन न घराना न नवा धनाड् वाई शक्यो जनताता उस्शाइ पनी परलायमा छादैशन तपाई का परलायका दिन पनी नजी के नजी की देगारे को तेखी देचा बंचानी आगे चेते चेते नहीं पची चेते होते नहीं आगे यहां कई जो मर्जी होस्त आज़क लागी बिदावंचू नवस्कार झाल झाल